Kia Seltos साल की सबसे चर्चित कार में से एक है। किया इंडिया ने आज अपने Kia Seltos facelift 2023 Kia Seltos से पर्दा उठा लिया। इस नई कार के लिए बुकिंग 14 जुलाई से की जा सकेगी। लेटेस्ट सेल्टोस को प्री बुक करने के लिए खास तरीके अपनाने होंगे। इसके लिए खरीदारों को मौजूदा सेल्टोस मालिक से के कोड लेना होगा। उसके बाद ही वे के कोड की मदद से नई सेल्टोस के लिए बुकिंग कर सकेंगे। Kia Seltos की मौजूदा मॉडल ही तमाम फीचर्स से लैस है। नई Kia Seltos facelift में भी कई फीचर्स जोड़े गए हैं। यही खूबियां इसे और भी दिलचस्प बनाती हैं। नई Seltos facelift को three variant X line, GT line और टेक लाइन में पेश किया जाएगा। डिजाइन की बात करें तो अपकमिंग Seltos facelift में रिडिजाइन किया गया फ्रंट एंड, हेडलाइट्स और अपडेटेड ग्रिल दिया गया है। ये सभी बदलाव नई कार को रिफ्रेश लुक देते हैं। रियर साइज में देखें तो टेल लैंप और रियर बम्पर में चेंज किए गए हैं। इसमें अलॉय व्हील नए डिजाइन में नजर आता है। कुल मिलाकर किया ने सेल्टोस को जरूरी डिजाइन को अपडेट किया है, लेकिन फैमिलियर सिल्ह्यूट को कंपनी ने सेल्टोस में अभी भी बरकरार रखा है। इंटीरियर पर नजर डालें तो अपडेटेड सेल्टोस में दो 10.25 इंच के डिस्प्ले मिलते हैं, जिसमें से एक इंफोटेनमेंट सिस्टम के तौर पर काम करता है और दूसरा इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर के रूप में काम करता है। नई सेल्टोस में premium Bose speaker, wireless charging, panoramic sunroof, ventilated seat, dual zone climate control और तमाम फीचर जोड़े गए हैं। सेफ्टी के लिहाज से देखें तो नई सेल्टोस में कई airbag, reverse camera, 360 degree camera, parking sensor और बहुत कुछ के साथ अपडेट भी देखने को मिलेंगे। इसमें एडीएस लेवल टू होगा, जिसमें adaptive cruise control, lane assist, blind spot detection जैसे कई फीचर्स शामिल हैं। इंजन विकल्प की बात करें तो 2023 Kia Seltos facelift में थ्री इंजन विकल्प होंगे। नई कार में 1.5 लीटर पेट्रोल, 1.5 लीटर डीजल और नया 1.5 लीटर टर्बोचार्ज्ड पेट्रोल इंजन विकल्प देखने को मिलेंगे। ये इंजन 158 bhp का पावर और 253 Nm का टॉर्क जनरेट करने में सक्षम होंगे। इसमें इंजन के साथ कई gearbox manual, IMT, DCT, automatic torque converter और सीवीटी विकल्प दिए गए होंगे।